नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel ssc academy. ssc academy में आपका स्वागत है। आज फिर से आपके लिए science के महत्वपूर्ण क्वेश्चन आए हैं, तो आशा है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को लाइक भी करेंगे। चलते हैं आज के क्वेश्चन नंबर एक पर। तो पहला क्वेश्चन जो आपका है वह देखिए क्या है। पहला क्वेश्चन बोल रहा है इलेक्ट्रोलक्स सिस्टम में उष्मा देने के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, सबसे पहले आपको बता दें यह जो है इलेक्ट्रोलक्स क्या है। इलेक्ट्रोलक्स सिस्टम जो है ये एक उपकरण है। इलेक्ट्रोलक्स सिस्टम क्या है, एक उपकरण है, माने कि एक मशीन है छोटा सा, ठीक है, जिसका उपयोग कहाँ किया जाता है, लॉन्ड्री में। लॉन्ड्री समझते हैं जहाँ कपड़ा धोने के लिए काम करता है, वहाँ पे लॉन्ड्री में कपड़ा सुखाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये क्या है, इलेक्ट्रोलक्स। कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है इलेक्ट्रोलक्स सिस्टम क्या है, तो ये क्या होता है, लॉन्ड्री में कपड़ा सुखाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, अब इसमें हीट की ज़रूरत पड़ेगा, कपड़ा सूखने के लिए हीट की ज़रूरत पड़ेगा, तो इसमें एक मिट्टी के तेल का बर्नर रहता है। क्या है, तो मिट्टी का तेल का मतलब केरोसिन तेल, ठीक है, उसी का बर्नर लगा रहता है। ठीक है, इस सवाल का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, सेकेंड क्वेश्चन नंबर देखिए क्या बोलता है, रेफ्रिजरेंट में उच्च ऊष्मा होती है। क्या बोलता है, रेफ्रिजरेंट में उच्च ऊष्मा होती है। रेफ्रिजरेंट में उच्च ऊष्मा जो होती है वह होता है गुप्त ऊष्मा। क्या होता है, वह होता है गुप्त ऊष्मा। ठीक है, बात समझ गए हैं। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या है वह देखिए, बोलता है इलेक्ट्रॉनिक डिटेक्टर लीकेज कैसे देखा जाता है। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक डिटेक्टर लीकेज कैसे देखा जाता है। इलेक्ट्रॉनिक डिटेक्टर लीकेज फ्लेम के रंग परिवर्तन से पता चलता है। क्या चलता है, फ्लेम के रंग परिवर्तन से पता चलता है। ठीक है, फ्लेम के रंग पर। अब बोलते हैं इलेक्ट्रिक, ये जो है लिख रहे हैं आपको इलेक्ट्रॉनिक डिटेक्टर लीकेज यह क्या है। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक डिटेक्टर द्वारा क्या करते हैं, किसी वस्तु का इमेज हम क्या करते हैं, इमेज की प्रकृति हम मॉनिटर पे देखते हैं। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक डिटेक्टर के माध्यम से। समझ गए हैं। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन जो आपका है वह देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या बोल रहा है, विद्युत धारा का मान किस इकाई से व्यक्त किया जाता है। कहने का मतलब आपका क्वेश्चन क्या है, विद्युत धारा, विद्युत धारा का इकाई क्या है। विद्युत धारा की इकाई क्या होता है, एम्पियर। विद्युत धारा की इकाई क्या होता है, एम्पियर। ठीक है, देखिए वोल्ट क्या होता है, वोल्टेज होता है विद्युत विभवांतर। वोल्टेज क्या होता है, यह होता है विद्युत विभवांतर का क्या होता है, न्यूटन किसका है, बल का इकाई है। ठीक है, बात समझ गए हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर तीस, ट्रांजिस्टर में काला बिंदु दर्शाता है। ठीक है, ट्रांजिस्टर में काला बिंदु दर्शाता है, तो यह क्या बोलता है, ट्रांजिस्टर में काला बिंदु उत्सर्जक को दर्शाता है। किसको दर्शाता है? उत्सर्जक को दर्शाता है। ठीक है, समझ गए हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर इकतीस क्या हुआ देखिए, निम्नलिखित में से किस धातु का तार सरलता से खींचा जा सकता है? ठीक है, तो टीन, टीन में तन्यता थोड़ा कम होता है, तांबा में होता है, लेड, जस्ता। इसमें से सबसे अच्छा जो है तो धातु का तार सरलता से खींचा जाता है वह क्या है? कॉपर। क्या है? कॉपर। ठीक है, सी you, copper का मतलब सी यू, इसका हम तार आसानी से खींच सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का आंसर है। आगे चलिए, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बत्तीस क्या बोलता है, बिजली घरों से उच्च विभव पर विद्युत क्यों भेजा जाता है? ठीक है, ध्यान दीजिए, जब आपको क्लास में पढ़ाया जा रहा था, आ, क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक चैप्टर पढ़ाया जाता है, विद्युत धारा पढ़ाया जाता है, तो उसमें आपको एक बार पढ़ाया गया था ट्रांसफार्मर। तो जो विद्युत जो पावर हाउस आपका होता है वहाँ पर जो ट्रांसफार्मर होता है वह होता है स्टेप अप ट्रांसफार्मर, मतलब कि वोल्टेज को बहुत बढ़ा के भेजा जाता है। ठीक है, जब आपके घर के पास आता है तो वहाँ पर होता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। ठीक है, तो वो क्या करता है, जब वहाँ से यहाँ भेजना होता है तो उसके लिए वो क्या करेगा कि विद्युत घर से क्या करेगा, ऑप्शन क्या है, विद्युत के तीव्र संप्रेषण, विद्युत संप्रेषण द्वारा ऊर्जा क्षय को न्यूनतम करने के लिए। क्या इसका आंसर होगा? जैसे कि वहाँ से आते आते ऊर्जा क्या होगा, खत्म हो जाएगा, तो उच्च विभव पे जब भेजेगा तो यहाँ आते आते एकदम सही मतलब थोड़ा सा ज़रूरत के हिसाब से पहुँच जाएगा, नहीं तो कम पर भेजेगा तो लास्ट रास्ते में ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा, संप्रेषण के दौरान ऊर्जा क्षय को न्यूनतम करने के लिए क्या करता है, उच्च विभव पर भेजा जाता है। चलिए बत्तीस नंबर का ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर तैंतीस बोलता है चंद्रमा पर शरीर का भार पृथ्वी पर भार की तुलना में लगभग कितना भाग होता है? सबको पता है ये क्या होता है, एक बट्टा छः। क्यों? क्योंकि आपको पता है पृथ्वी पर जो जी का मान होता है चंद्रमा पर जाके कितना हो जाता है, एक बटा सिक्स हो जाता है। और भार आपका क्या होता है, डब्ल्यू बराबर होता है एम इंटू जी। क्या होता है, एम इंटू जी होता है। तो जी एक बटा छः हो गया तो पूरा भार भी क्या हो जाएगा, एक बटा छः हो जाएगा। ठीक है, इस सवाल का आंसर क्या हो गया, एक बटा छः, सी नंबर। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस। क्वेश्चन नंबर चौंतीस बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो जल में घुलनशील तो दो ही विटामिन होता है, एक तो होता है बी और एक होता है सी। जल में घुलनशील कौन सा विटामिन होता है, एक होता है बी, एक होता है सी। इस ऑप्शन में क्या है, बी। ठीक है, तो आपको देखिए ऑप्शन ई, ऑप्शन बी में है ई, ए और डी, ई सभी के रासायनिक नाम आपको कमेंट में लिखना है। ठीक है, तो हम इस वीडियो पे 100 लाइक टारगेट करते हैं, आप 100 लाइक करिए। कृपया आप चैनल पे नए हैं तो क्या करें, सब्सक्राइब भी करें और वीडियो को क्या करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, सपोर्ट कीजिए, ठीक है। आपकी सपोर्ट की बहुत आवश्यकता है, बिना सपोर्ट के कुछ नहीं चलेगा, ठीक है। जब आप सपोर्ट कीजिएगा तभी चल पाएगा, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कृपया सपोर्ट करें, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना, आप वीडियो देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बस इतना काम कीजिए और इस पर किसी प्रकार का खर्चा नहीं लगता, ठीक है। आप कीजिए, बिल्कुल फ्री में आपके लिए सब चीज़ बनाया जा रहा। चलिए आगे चलते हैं। इस सवाल का आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए। क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन जो आपका देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस बोल रहा है इन सभी में से कौन सा परिवर्तन रासायनिक परिवर्तन। देखिए पिछले वीडियो में आपको बताया रासायनिक परिवर्तन का मतलब होता है अगर बदल गया तो दोबारा वापस नहीं कर सकते। जैसे दूध से आप दही बना सकते हैं, दही से आप दूध नहीं बना सकते, उसको बोलते हैं रासायनिक परिवर्तन। लेकिन जब भौतिक परिवर्तन की बात है, जैसे आप पानी से बर्फ़ बना लेते हैं, बर्फ़ से फिर पानी बन सकता है, तो ऐसा जो भी चीज़ रहेगा उसको हम बोलते हैं भौतिक परिवर्तन। इसमें बोल रहा है रासायनिक परिवर्तन। देखिए जल का बर्फ में बदलना तो अभी तुरंत बोले हैं। अल्कोहल का वाष्पीकरण, यह भी भौतिक प्रक्रिया। लोहे का छिलना, लोहे जब छिलिएगा तो फिर उसको लोहा बना सकते हैं। लेकिन खाना पकाइए, आपसे बोलेंगे कि आप क्या करें, सब्जी पका लीजिए, पके हुए सब्जी से फिर कच्चा सब्जी बना दीजिए, तो बनाना संभव नहीं है, ठीक है। इसका मतलब रासायनिक परिवर्तन आपका ये हो गया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छत्तीस क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस बोलता है चमगादड़ रात में उड़ने में सक्षम है क्योंकि उसके पंख पैदा करते हैं, ठीक है। तो चमगादड़ के पंख क्या पैदा करते हैं, तो यह करते हैं पराध्वनिक किरणें, ठीक है। पराध्वनिक किरणें जब, जब पैदा करते हैं, ठीक है, तब यह क्या करता है, उसको उड़ने में सहायता करता है, ठीक है। आपको कमेंट में बताना है कि पराध्वनिक तरंग कितना से ऊपर होता है, ठीक है, यानी कि कितना पराध्वनिक बोलता जाता है, ठीक है, सब सोनिक, सोनिक और सुपरसोनिक, ठीक है, ऐसा आपको बताना है। समझ में आ गया, आप कमेंट में बताएंगे, ठीक है। और आपको ये भी बताना है वह कौन से कुछ जानवर हैं जो इस पराध्वनिक तरंग को सुन भी सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर सैंतीस बोल रहा है, बोलता है कौन सा रोग अनुवांशिक रोग है। देखिए अनुवांशिक रोग का मतलब होता है पीढ़ी दर पीढ़ी चलना, ठीक है। तो इसमें से अनुवांशिक रोग क्या है, पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाला जो रोग है वह आपका क्या है, रंग अंधता, यानी कि कलर ब्लाइंडनेस, अंग्रेजी में इसको बोलते हैं कलर ब्लाइंडनेस। इसका मतलब होता है कि जिस व्यक्ति को कलर ब्लाइंडनेस होगा वो लाल और हरा, ठीक है, लाल और हरा में अंतर नहीं कर पाएगा, ठीक है। रेलवे में इसका बहुत ज़्यादा जांच होता है और अधिकतर देखा गया है कि यह जो बीमारी होता है हमेशा पुरुष को ही ज़्यादातर दिखा होता है, क्योंकि महिला इसकी सिर्फ वाहक होती है, महिला एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में लेकर जाती है बस, ठीक है। इस सवाल का आंसर क्या हो गया, वर्ण अंधता या अनुवांशिक रोग है। आपको कमेंट में कुछ और अनुवांशिक रोग के नाम बताना है, ठीक है। चलते आगे।
अगला क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर क्या हो गया अड़तीस, बोलता मधु में सर्वाधिक प्रतिशत होता है। तो मधु, मधु का मतलब क्या होता है? शहद। तो शहद में क्या होता है? देखिए पानी नहीं होगा, मंड स्टार्च नहीं होगा, ग्लूकोज नहीं होगा, सुक्रोज, ठीक है। तो मधु जो ये शहद होता है, इस शहद में सर्वाधिक मात्रा में क्या होता है? होता है फ्रुक्टोज। फ्रुक्टोज ऑप्शन में नहीं है तो फ्रुक्टोज के बाद जो होता है वह दूसरा आपका क्या होता है? फ्रुक्टोज के बाद जो होता है वह आपका होता है सुक्रोज। क्या होता है? वह क्या होता है आपका? सुक्रोज, ठीक है। फ्रुक्टोज के बाद होता है सुक्रोज। आपको कमेंट में ग्लूकोज और सुक्रोज का, ठीक है, आपको क्या करना है, आ, क्या बोलते हैं इसका सूत्र लिख के आपको कमेंट में भेजना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अड़तीस नंबर हो गया है। अगला क्वेश्चन चलिए, अगला क्वेश्चन नंबर उनचास बोलता है निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका सिद्धांत का अपवाद है, ठीक है। कोशिका सिद्धांत, कोशिका सिद्धांत किसने दिया था? स्लाइडन एवं स्वान ने दिया था कोशिका सिद्धांत। और कोशिका सिद्धांत का अपवाद होता है वायरस, ठीक है। वायरस कोशिका सिद्धांत को फॉलो नहीं करता, ठीक है। कोशिका सिद्धांत क्या बोलता है? कोशिका सिद्धांत में बोला जाता है कि प्रत्येक जीव की उत्पत्ति एक कोशिका से हुई है, ठीक है। प्रत्येक जीव की उत्पत्ति एक कोशिका से हुई है। कोशिका का निर्माण जिस क्रिया से होती है उसमें केंद्र मुख्य अभिकर्ता होता है। तो वायरस में ऐसा नहीं होता, ठीक है। इसलिए यह क्या करता है? कोशिका सिद्धांत का पालन नहीं करता। कोशिका सिद्धांत किसने दिया? स्लाइडन एवं स्वान ने दिए थे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर आप देखिए, क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए। क्वेश्चन नंबर चालीस क्या बोलता है? समुद्र के जल में लवण का औसत मात्रा होता है, ठीक है। तो समुद्री जल में लवण का औसत मात्रा यह कितना होता है? साढ़े तीन परसेंट होता है। कितना होता है? साढ़े तीन प्रतिशत होता है, ठीक है। इसलिए समुद्र का जल कैसा होता है? खारा होता है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर जो आपका फोर्टी वन बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन क्या आपको बोल रहा है वह देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन बोल रहा है कि ब्लड ग्रुप, क्या बोल रहा है कि ब्लड ग्रुप का खोज किसने किया? तो ब्लड ग्रुप का खोज किसने किया? तो कार्ल लैंडस्टीनर इनका नाम होता है, ठीक है। कार्ल लैंडस्टीनर इसका नाम होता है, ठीक है। कार्ल लैंडस्टीनर इसका नाम होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? बी इस सवाल का आंसर होगा। Option number B, Karl Landsteiner इनका क्या है? ब्लड ग्रुप का खोज किए थे, ठीक है। अब देखिए एक व्यक्ति यहाँ क्या लिखा हुआ है, रॉबर्ट कोच। रॉबर्ट कोच ने क्या था? रॉबर्ट कोच टीबी का बैक्टीरिया का खोज के बारे में पता लगा था। लुई पास्चर, लुई पास्चर क्या किए थे? चेचक का टीका के बारे में और दूध का पाश्चरीकरण ये लुई पास्चर ने ही किया थे, ठीक है। विलियम हार्वे की बात रक्त परिसंचरण तंत्र के बारे में बात किए थे, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपका जो है वह देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू बोलता है गैस परिचालित परिपथ वियोजक में प्रयुक्त चाप मध्य शीतन माध्यम है, ठीक है। तो बोलता है गैस प्रचलित परिपथ में वियोजक में प्रयुक्त चाप मशीन माध्यम है। तो यह जो चाप मजिशन माध्यम है वह क्या है आपका वायु है, ठीक है। यह क्या है वायु। इस सवाल का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर जो है फोर्टी थ्री देखिए, बोलता है रेल पटरियों को वक्र पर ढाल दी जाती है, ठीक है। तो रेलवे का पटरी जो होगा, जो जहाँ पे घूमता है वहाँ पे ढाल होगा, तो ऐसा क्यों किया जाता है? ऐसा आवश्यक अभिकेंद्र बल ट्रेन के बाहर आवश्यक अपकेंद्र लिखा, देखिए ध्यान से देखिएगा, यह अपकेंद्र है, वहीं पर सी में क्या है आवश्यक अभिकेंद्र, ठीक है। तो आवश्यक अभिकेंद्र बल के भार के क्षैतिज घटक से प्राप्त किया जा सके, इसके लिए क्या किया ढाल दिया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो क्या होता है अभिकेंद्र बल ट्रेन का भार, समझ गए हैं, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिए क्या बोलता है क्वेश्चन नंबर चौवालीस, विद्युत शक्ति परिपथ में डायोड मुख्यतः किस रूप में प्रयुक्त होते हैं, ठीक है। तो डायोड, डायोड क्या होता है दिष्टकारी, ठीक है, दिष्टकारी, इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं रेक्टिफायर, क्या बोलते हैं रेक्टिफायर बोलते हैं, ठीक है। तो डायोड विद्युत शक्ति परिपथ में डायोड मुख्यतः किस रूप में प्रयुक्त होता है दिष्टकारी के रूप में प्रयुक्त होते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का आंसर है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर पैंतालीस बोलता है एक डीजल इंजन में ईंधन ज्वलित होता है, ठीक है। डीजल इंजन में जब ईंधन जलेगा तो वह कैसे जलेगा, तो ईंधन जलने के लिए क्या करता है चिंगारी स्पार्क ऐसा नहीं होता, अंतः क्षिप्त ईंधन द्वारा ऐसा भी नहीं होता, दहन कक्ष द्वारा ऐसा भी नहीं होता। क्या होता है इसका आंसर दहन के लिए सप्लाई की गई वायु के संपीड़न से प्राप्त ऊष्मा से होता है, ठीक है। डीजल इंजन में इंजन में ईंधन ज्वलित कैसे होता है, उसमें जब हम वायु सप्लाई करते हैं वह वायु संपीड़न होता है, इसी से क्या होता है ऊष्मा द्वारा क्या होता है यह ज्वलित होता है। ऑप्शन नंबर डी इस सवाल के आंसर हैं, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है वह देखिए, क्वेश्चन देखिए क्या आ गया, जब एक कार एक वक्र पर उच्च गति से मोड़ लेता है तो आनत तल क्या होता है, आनत तल होती है तो कौन सा पहिया जोड़ा भूमि से संपर्क खो देगा। देखिए कहने का मतलब जब ऐसे करके मोड़ लेगा, अब मोड़ लेता है तो आप सड़क पर देखिएगा थोड़ा सा तिरछा होता है, ठीक है, मोड़ लिया जहाँ पे वहाँ पे तिरछा। जब पूरा स्पीड में आप घुमाइएगा तो क्या होगा, कार का जो जो ये बाहर के साइड जो चक्का होगा यह क्या होगा, थोड़ा सा उठ जाएगा, ठीक है। हो सकता है इस स्थिति में आपको एक्सीडेंट भी हो सकता है। क्या होगा, बाहर का पहिया क्या होता है, भूमि से संपर्क छोड़ देता है या खो देता है। तो आंसर क्या होगा इसका, बाहर पहिया, ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का आंसर हो जाएगा। आशा करते हैं आप समझ रहे हैं। दोस्तों यदि चैनल पर आप नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, और दोस्तों में शेयर कीजिए। आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है, आप सपोर्ट कीजिए, ठीक है। देखिए जैसे हर कोई काम करता है, हम भी उस वैसे ही काम करेंगे, आपके लिए काम करेंगे और आपके परीक्षा में मदद होगा। सो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, ठीक है। आपके सपोर्ट की बहुत आवश्यकता है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि जंग रोधी इस्पात का निर्माण लोहे निम्नलिखित धातु मिलाकर किया जाता है। तो लोहे में क्या मिलाते हैं, देखिए ये थोड़ा सा गलती, ठीक है, मिस प्रिंटिंग है, आप देख लीजिए, ठीक है। तो बात समझ गए हैं, ठीक है। चलिए, तो क्या जंगरोधी इस्पात, जंगरोधी इस्पात बनाने के लोहा में क्या मिलाते हैं, देखिए जस्ता है, रांगा है, निकल है और तांबा है। तो जंगरोधी इस्पात बनाने के लिए इसमें हम क्या मिलाते हैं, इसमें मिलाते हैं निकल। क्या मिलाते हैं, निकल मिलाते हैं। जंगरोधी इस्पात बनाने के लिए निकल मिलाया जाता है। बात समझ गए हैं। इस सवाल का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 48, ठीक है। बोलता है कि निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सही है। तो निम्नलिखित में कौन सा समीकरण है, इसको कुछ समझने बुझने की जरूरत नहीं है, इसको सीधे याद करना, C P minus C V बराबर आर, ठीक है। कभी कभी पूछा जा सकता है कि यह किसका समीकरण, C P minus C V बराबर आर मेयर का समीकरण है, ठीक है। मेयर ने इसका समीकरण दिया था, ठीक है। तो C P minus C V बराबर क्या होता है, मेयर का समीकरण बराबर आर, ठीक है। बात समझ गए। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला question number forty nine, question number forty nine बोलता है निम्नलिखित में से कौन जल के साथ कोलाइडी विलयन बनाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन जल के साथ कोलाइडी विलयन बनाता है, ठीक है, जल के साथ कोलाइडी विलयन बनाता है। तो क्या कौन सा बनाता है, तो ग्लूकोज, कोलाइड। कोलाइड का मतलब क्या होता है, जैसे दूध हम देखते हैं घुला हुआ गूंद टाइप का ऐसा हो जाता है, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, कोलाइडी विलयन। तो बात समझ गए, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, देखिए ग्लूकोज ऐसा नहीं होता, यूरिया घोलिएगा ऐसा भी, एन एस एल नमक घोलिएगा ऐसा नहीं, स्टार्च, स्टार्च जब घोलिएगा तो ये कैसा होगा, कोलाइडी विलयन दिखाएगा, ठीक है। आपसे कभी कभी पूछा जाता है कोलाइडी जो विलयन होता है इसका कण का आकार कितना होता है, तो कण का आकार होता है दस पर पावर कितना, माइनस पाँच से लेकर दस पर पावर माइनस सात तक, कितना होता है, दस पर पावर माइनस सात तक इसका आकार होता है, ठीक है। बात समझ गए। चलिए आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है, अगला क्वेश्चन है अनुनाद। क्या है अगला क्वेश्चन? अनुनाद एक विशिष्ट उदाहरण, अनुनाद एक विशिष्ट उदाहरण है रिजोनेंस, ठीक है। तो रिजोनेंस क्या है? एक अस्वतंत्र फोर्स कंपन है, ठीक है, अस्वतंत्र यानी कि फोर्स कंपन का उदाहरण है, ठीक है। अनुनाद क्या है? फोर्स कंपन का उदाहरण है, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लग रहा है। आप दोस्तों में क्या करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें, ठीक है। तो thank you for watching, bye bye, have a nice day. आपका दिन शुभ हो, बाय बाय।